अस्सलाम वालेकुम। आज बनाऊंगी मैं चाशनी वाला हलवा। आइए अब हम बनाना स्टार्ट करें चाशनी वाला हलवा। एक तरफ मैंने गैस पे ऑन कर ली है, मैंने 2 गिलास पानी लिया है और 2 ही कप मैं इसमें चीनी डालूंगी और उसमें मैं फ्रूट कलर डाल दूंगी पीले कलर का। आपको जो पसंद हो आप वो कलर डाल सकते हैं। इसमें मैंने 2 इलायची ली, इलायची को मैंने खोल के डाला है। 2 दालचीनी के टुकड़े लिए हैं मैंने। एक तरफ चाशनी बन रही है तो दूसरे तरफ मैं हलवा बना लूँगी। मैंने हरी लौंग इलायची ली है और मैंने नारियल का किस लिया है। आप कोई भी ड्राई फ्रूट यूज़ कर सकते हैं। मैं इसे हल्का सा भून लूँगी, इसका थोड़ा सा कलर चेंज करना है। एक तरफ मैंने सोजी ले ली है, इसे रवा भी कहते हैं। आप मोटा या बारीक दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसमें इसे डाल दूँगी और इसे भी भून लूँगी। इसे हल्के आंच पे ब्राउन कलर आए तक के भूनना है। आंच को कम ही रखना है और चम्मच चलाते रहना है ताकि ये चिपके ना। एक तरफ मैंने 10 से 12 इलायची ले ली है, आधा कटोरी इसमें चीनी डाली है और इसका पेस्ट बना के रख लिया है मैंने इलायची का। जब भी आप मीठा बनाए उसमें डाल सकते हैं आप इसे। एक तरफ मैंने हल्का सा नमक डाला है सोजी भूनते हुए, क्योंकि नमक का टेस्ट बहुत अच्छा आता है थोड़ा जब भी हम मीठा बनाते हैं। तो एक तरफ चाशनी भी बन के रेडी हो चुकी है, रवा भी भून चुका है, तो मैं चाशनी इसमें डाल दूंगी। मैंने आँच को मीडियम रखा है और चाशनी डाल के इसमें अच्छी तरह मिला ली है मैंने। चाशनी को मैंने नॉर्मल ही बनाया, ज़्यादा कड़क नहीं किया है चाशनी को। चाशनी नॉर्मल ही है। मैंने पूरी चाशनी इसमें डाल दी है और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लिया। एक तरफ मैंने इलायची का पाउडर जो बना के रख दिया था मैं वो भी इसमें डाल दूँगी। इसकी सेंट बहुत अच्छी आती है, खुशबू इसकी। मैं अच्छी तरह इसे मिक्स कर लूँगी। हलवा बन के रेडी हो चुका है। आप इसे 8-10 दिन बना के रख कर भी chasni ka halwa खा सकते हैं। ये बन के रेडी हो चुका है chasni ka halwa. अस्सलाम वालेकुम।